Hello hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि हमने photosynthesis स्टार्ट किया है चैप्टर नंबर थर्ड आपके life science का, क्लास नाइन का। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ से mechanism of photosynthesis, यानी प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि किस प्रकार से होती है। जिस तरह कि हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा कि प्रकाश संश्लेषण की क्रियाएँ होती हैं, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफिल के रिएक्शन से जो भी बनता है, यानी ग्लूकोज का निर्माण होता है, प्लस ऑक्सीजन मुक्त होता है और पानी का निर्माण होता है, ठीक है। लेकिन ये होता कैसे है, उसको इसकी क्रियाविधि कैसे होती है, ये कैसे प्रोसेस चलता है, पत्तियों के भीतर किस तरह से चलता है, ये साइंटिस्ट लोग खोज में लग गए थे कि आखिर ये बनता कैसे है। <clears throat> तो उनमें से जो साइंटिस्ट थे, कैल्विन साइंटिस्ट ने, उन्होंने बताया कि ये मैकेनिज्म किस प्रकार से होता है। तो dark phase में किस तरह से होता है, Light Phase में किस तरह से होता है। तो इस तरह के मैकेनिज्म को दो भागों में बांटा गया। ये एक ऑक्सीडेशन रिडक्शन की प्रोसेस है जिसमें जल का ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है, जल का ऑक्सीकरण होता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड का अवकरण होता है, ठीक है। जल का जो ऑक्सीकरण प्रकाश संश्लेषण के स्टार्टिंग वाले फेज में ही हो जाता है, ठीक है, जिससे कि जिसके कारण क्या होता है कि ऑक्सीजन जो है वो मुक्त हो जाती है। लेकिन <clears throat> प्रकाश संश्लेषण की संपूर्ण क्रियाएं को दो भागों में साइंटिस्ट ने बांटा और बहुत रिसर्च करने के बाद पता चला कि इस तरह की जो क्रियाएं होती है, जो हम समझते हैं कि नहीं सूर्य की किरणों के कारण हो रही है, सूर्य की किरणों के कारण जो फर्स्ट है वो होता ही है, और साथ साथ में जो dark Phase में कहा गया है वो जनरली हम लोग क्या सोचते हैं कि वो रात में होता है, मीन्स उसमें लाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। तो अप्रकाशीय जो है, अप्रकाशीय फेज जो है यानी डार्क जो फेज है वो कब होता है, इसके बारे में भी अभी इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं कि प्रकाशीय अवस्था यानी कि Light Phase. तो इस अवस्था की सारी क्रियाएं प्रकाश की उपस्थिति में ही होती है, ये हम सभी जानते हैं। तो इस क्रियाओं में सबसे पहले होता क्या है, तो जो प्रकाश का जो फेज था उसको साइंटिस्ट ने इस तरह से निम्नलिखित मीन्स क्या स्टेप्स बाय स्टेप्स को उन्होंने देखा और समझा कि पत्तियों में प्रकाशीय अवस्था में किस तरह से होता है। तो सबसे पहले जो काम होता है क्या कि जब सूर्य की किरणें क्लोरोफिल पर पड़ती है तो सबसे पहले क्या होता है कि एक्टिवेशन ऑफ क्लोरोफिल, यानी क्लोरोफिल की सक्रियता हो जाती है, यानी क्लोरोफिल जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। और वो तो जो सबसे पहले जो काम हुआ तो होता है कि एक्टिवेशन का, एक्टिवेशन ऑफ क्लोरोफिल। क्लोरोफिल क्या होता है कि जब सूर्य की किरणें प्रकाश की, जब सूर्य की किरणें पत्तियों पर पड़ती है तो क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है, क्लोरोफिल के अणु जो होते हैं वो प्रकाश को एब्जॉर्ब करके एक्साइटेड हो जाते हैं, उत्तेजित हो जाते हैं, सक्रिय हो जाते हैं। और क्या करते हैं कि ये जो सबसे पहले इनका जो काम है वो एक्साइटेड हो गए, उन्होंने एब्जॉर्ब किया क्लोरोफिल को और वो एक्साइटेड हो गए। जो सेकंड काम हुआ कि जो पानी जो जा रहा है, जो जल जो जा रहा है रूट से, वो पत्तियों में पहुंचता है। तो लोग क्या करते हैं, जो एक्साइटेड और एक्टिवेटेड जो क्लोरोफिल है वो जल के अणुओं को तोड़ देते हैं। वो जल के अणुओं को जिस तरह के यहाँ स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा है, जल के अणुओं को दो भागों में बांट देते हैं, विखंडित कर देते हैं। और क्या करते हैं, प्रकाश की उपस्थिति में जल का H plus और OH माइनस आयन में विघटन हो जाता है। तो इस तरह की क्रिया को फोटोलाइसिस ऑफ वाटर कहा जाता है। यानी कि जब एक्टिवेटेड क्लोरोफिल जल के अणु को, यानी जल के मॉलिक्यूल्स को दो भागों में तोड़ देते हैं, तो इस घटना को फोटोलाइसिस ऑफ वाटर कहा जाता है। यानी H plus और OH माइनस आयनों में विभक्त कर देते हैं, बांट देते हैं, ठीक है। जल के इस प्रकाशीय अपघटन की क्रिया को सबसे पहले किसने कहा था? रॉबिन हिल नामक साइंटिस्ट ने कहा था 1937 में, इसीलिए इसको हिल रिएक्शन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन में ये भी आ सकता है कि हिल रिएक्शन क्या है, तो हिल रिएक्शन H2O को रेडिएंट एनर्जी यानी प्रकाश की किरणें और एक्टिवेटेड जो क्लोरोफिल है वो H plus और OH माइनस आयनों में विभक्त करने की घटना को ही हिल रिएक्शन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है क्या कि formation of NADPH2, ठीक है। ये NADPH2 क्या है? ये है निकोटानामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट। ये एक पत्तियों में, वो पत्तियों की कोशिकाओं में उपस्थित एक, उनके पत्तियों कोशिकाओं में पहले से ही ये एक कार्बनिक यौगिक रहता है, यानी कि कार्बनिक कंपाउंड होता है जो जल के प्रकाशीय यानी फोटोलाइसिस ऑफ वाटर से प्राप्त जब उनसे जो आयन मिलता है H प्लस आयन, वो उसको ग्रहण कर लेता है, ठीक है। उसको जो ये H प्लस जो आयन मिला वो ये क्या किया, वो वो ग्रहण किया, यानी कि जो NADPH है, NADPH है में बदल जाता है। पहले क्या था NADPH, N A, NADP, उसके बाद उसको H में, उसको H को ग्रहण करता है, फिर उस बाद को और प्लस H करने से वो NHP2 में बदल जाता है, ठीक है। इस ये NADP है वो क्या है, एक हाइड्रोजन ग्राही है, यानी कि ये हाइड्रोजन का एक्सेप्टर है, इसीलिए इसको हिल रिएजेंट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। यदि पूछा जाए शॉर्ट क्वेश्चन में कि what is Hill reagent, तो आप क्या दे सकते हैं कि NADP एक हाइड्रोजन एक्सेप्टर है, एक पदार्थ है जिसको हिल रिएजेंट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो स्टेप हुआ कि ऑक्सीजन का उन्मोचन, यानी ऑक्सीजन किस प्रकार से निकला, लिबरेशन ऑफ ऑक्सीजन किस प्रकार से निकला। तो जल के प्रकाशीय अपघटन से OH आयन एक इलेक्ट्रॉन को त्याग कर किसमें बदल गए, OH में बदल गए। तो माइनस आयन था, उन्होंने क्या किया कि अपना एक आयन को दे दिया। OH आयन आप आपस में मिलकर फिर से क्या बनाए, OH प्लस OH बनाते हैं H2O और प्लस वाटर, वाटर को सॉरी H2O प्लस ऑक्सीजन को उन्होंने मुक्त किया। यहाँ से वो ऑक्सीजन को सह उत्पाद के रूप, बाई प्रोडक्ट के रूप में सबसे पहले एस्टोमेटा के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो जो फर्स्ट जो निकला वो क्या था, ऑक्सीजन के द्वारा ऑक्सीजन निकल गया, ठीक है। और जो हमें क्या मिला, हमें मिला NADPH2, ये मिला हमें। ये कहाँ से मिला, ये मिला हमें आप फोटोलाइसिस ऑफ वाटर से मिला। यदि ये प्रक्रिया स्टार्ट नहीं होती तो फिर आगे की प्रक्रिया नहीं शुरू होती, ठीक है, आगे का रिएक्शन कंप्लीट। उसके बाद की जो प्रक्रिया थी, यानी बाद का जो रिएक्शन था वो क्या था, फोटोफॉस्फोराइलेशन। उसकी प्रक्रिया से क्या हुआ कि पत्तियों की कोशिकाओं में, अब पत्तियों की कोशिकाओं में बहुत कुछ होता है, जैसे एन ए डी पी था, अभी पत्तियों की कोशिकाओं में, आ, ए डी पी है। ए डी पी क्या होता है, एडोन, एडोनोसिन डाईफॉस्फेट। तो ये डाईफॉस्फेट है, डाई ट्राई इस तरह से फॉस्फेट है। तो ये प्रकाश की उपस्थिति में अकार्बनिक फॉस्फेट जो पत्तियों में ही ऑलरेडी होता है, अकार्बनिक फॉस्फेट यानी पत्तियों के माध्यम से जो रिएक्ट करता है तो वो उसमें कितने कन्वर्ट हो जाता है, वो एटीपी में कन्वर्ट हो जाता है। तो पहले इसमें डाई था तो इसमें कम मॉलिक्यूल्स थे, जब ट्राई हुआ तो ज़्यादा हुआ, यानी इसकी, इसके पास जो एनर्जी थी वो ज़्यादा हो गई। तो एटीपी का काम क्या है, तो एनर्जी स्टोर है, ये काफ़ी ज़्यादा A T, A T P, A T P दे रहा। ये जो सारी जो घटनाएँ जो हो रही हैं वो कहाँ हो रही हैं, आपके दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि ये जो सारी घटनाएँ हो रही हैं वो कहाँ हो रही हैं। तो ये जो सारी घटनाएँ हो रही हैं ये हो रही हैं, आ, ग्राना में, ठीक है। ग्राना क्या है, होता है, आप लोग जानते हैं ना कि क्लोरोप्लास्ट के जो, उम, chloroplast is bounded by an envelope of two membranes, जो दो मेम्ब्रेन से बना हुआ होता है क्लोरोप्लास्ट, और जो inside of chloroplast called is clearly marked into a colourless ground matrix called stroma. Stroma बाहर वाले मैट्रिक्स को कहा जाता है, और inside, inside of chloroplast is clearly marked into colourless ground matrix. Colourless ground matrix को स्ट्रोमा कहा जाता है। और जो membrane system is called grana, ये सिंगुलर ग्रानम होते हैं। फिर each granum is flatten, each granum is consist of a stack of membrane bound flattened sac called thylakoids. Thylakoids के भीतर ये सारी प्रक्रियाएँ हो रही हैं। पहले ये सारी प्रक्रिया किसके अंदर हो रही है, थाइलाकॉइड्स के भीतर हो रही है। अब ये जितना भी था वो सबको इन्होंने एटीपी दिया और उसके बाद N A, N A D P H two दिया, ये सब कहाँ दिया, इन्होंने स्टोरमा में भेज दिया, ठीक है। अब ये मैं दिखा रही हूँ आप लोग कि कहाँ है। जैसे आपके, जैसे कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, ये है एक क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर। ये क्लोरोप्लास्ट के बाहर वाला हिस्सा है, ठीक है, जैसे कि दिखा रहा है यहाँ पर। तो ये जो बाहरी वाला जो हिस्सा है, ये बाहरी झिल्ली outer membrane, two types of membrane से बना होता है। ये जो थाइलाकॉइड है, थाइलाकॉइड कहाँ दिख रहा है, ये है थाइलाकॉइड, ठीक है, और ये है इसका ल्यूमेन, ठीक है, इसके द्वारा बाहर निकला, निकला, निकाला जाता है। और ये है ग्रैनम, इसके भीतर सारी प्रक्रियाएं होती है ग्रैनम, ठीक है, ये सिंगल ग्रैमन ग्रैनम, सॉरी ग्रैनम होता है, और ये थाइलाकॉइड के भीतर सारी प्रक्रियाएं होती हैं। अब ये स्टोरमा के भीतर सब कुछ एनर्जी, क्या एनर्जी दिया, एटीपी भेज दिया और N A D P H two भेज दिया, ठीक है। अब ये प्रकाशीय अवस्थाएँ यहाँ पर समाप्त हो गई। अब प्रकाश को एब्जॉर्प्शन करने के बाद ये जो बना, जो यौगिक बना यानी जो कंपाउंड बना है और जो एनर्जी जो स्टोर हुआ है उसको बाकी प्रोसेस में लाया गया, ठीक है। वो बाकी प्रोसेस क्या था भी हम देख लेते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो जो स्ट्रक्चर है ये जो स्ट्रक्चर है क्लोरो क्लोरोप्लास्ट का, ये स्ट्रक्चर के ज़रिए आप समझिए कि इस तरह से, किस तरह से वो लोग बनाते हैं अपने भोजन का, किस तरह से। हमें Light Phase से क्या क्या मिला? हमें Light Phase से मिला है एक्टिवेशन ऑफ क्लोरोफिल, ठीक है। तो उस रेडिएंट एनर्जी के साथ एक्टिवेटेड किया गया जो क्लोरोफिल है वो H प्लस आयन और O H माइनस आयन में व्यक्त कर दिया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हमें मिला है formation of N A D P H two. तो एन ए डी पी के साथ जो पत्तियों में ऑलरेडी था उसको प्लस जो एच जो आयन मिला था और उन दोनों को जोड़ने के बाद क्या मिला हमें, एन ए डी पी एच मिला। ये क्या हुआ, यहाँ रिडक्शन का प्रोसेस हो, हो रहा है, ठीक है। उसके बाद लिबरेशन ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन हमें मिला, H O H minus ion O H minus ion जुड़ता गया तो क्या बना, एच टू ओ बना और ओ टू मुक्त हुआ, ठीक है। उसके बाद हमें मिला है फोटो फॉस्फोराइलेशन के द्वारा ए डी पी जो था वो जो फॉस्फेट, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के जरिए हमें ए टी पी मिला जो कि ट्राई था और इसकी एनर्जी ए डी पी से ज़्यादा होती है। तो ये हमें प्रकाशीय अवस्था में मिला। अब हम लोग देखेंगे कि dark Phase में हमें क्या-क्या मिला। तो अप्रकाशीय अवस्थाएँ क्या है, यानी dark Phase जो कहा गया है, और डार्क रिएक्शन कब होता है। तो इस अवस्था में जो सारी जो प्रतिक्रियाएँ हुई थी क्लोरोप्लास्ट के भीतर, वो क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में दिन में समय होती है। पहले क्या कहाँ हो रही थी, पहले थाइलाकॉइड में हो रही थी। अब जो प्रक्रियाएँ हो, होंगी वो कहाँ होंगी, स्ट्रोमा के भीतर होंगी, लेकिन इसमें प्रकाश की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। ये भी दिन में ही होता है पर ये भी इसमें प्रकाश की जरूरत नहीं पड़ती है, इसीलिए इसको अप्रकाशीय अवस्था यानी dark Phase कहा जाता है, ठीक है। आप ये मत समझिएगा कि ये रात में प्रोसेस होता है, वो दिन में प्रोसेस होता है। अक्सर, अ, डार्क रिएक्शन को समझ लिया जाता है कि वो, अ, रात में हो रही है, ठीक है। लेकिन इसमें अब प्रकाश की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि प्रकाश की ज़रूरत तो पहले जो प्रकाश की ज़रूरत थी वो क्लोरोफिल को एक्टिवेट करने में, जो वहाँ से जो प्रोसेस जो स्टार्ट हुआ उसके बाद ही तो बाकी के साम काम, जो बाकी की जो प्रतिक्रियाएँ हुई, बाकी के जो रिएक्शन हुए वहीं से स्टार्ट हुए। तो वहाँ से जो रिएक्शन जब स्टार्ट हो चुका है तो अब प्रकाश की ज़रूरत नहीं है, यानी जितना चाहिए उतना पत्तियों ने अपना प्रकाश ले लिया है, यानी एक्टिवेटेड करने के लिए क्लोरोफिल को ले लिया है। अब क्या होगा कि सबसे पहले जो होगा वो fixation and assimilation of C O two. C O two का फिक्सेशन किस तरह से होगा, तो जो सबसे पहले होगा कार्बन डाइऑक्साइड जो, अ, एस्टोमेटा से होकर कहाँ आएगी, मेसोफिल ऊतक में आने के बाद ये कोशिकाओं में चली जाती है और कोशिकाओं में ऑलरेडी पहले से ही पाँच कार्बन युक्त यौगिक जो था ribulose diphosphate, carbon dioxide gas से युक्त होकर छह कार्बन युक्त, छह कार्बन युक्त एक यौगिक बनाता है जो कि अनस्टेबल होता है और जल्दी ही ये किसमें टूट जाता है, ये फास्फोग्लिसरिक एसिड में के दो अणुओं में टूट जाता है।
फास्फोग्लिसरिक एसिड तीन कार्बन युक्त एक यौगिक है और प्रकाश संश्लेषण का सबसे फर्स्ट प्रोडक्ट होता है। अब माइंड में यह आ रहा होगा कि पहले जब CO2 का एक अणु गया, CO2 का एक अणु गया और ये पाँच कार्बन युक्त पहले था, तो पहले जो स्टार्टिंग में जो पहले जो निकला साइंटिस्ट ढूंढ रहे थे वो ये था कि ये जो दो अणु जो मिल रहे थे हमें पीजीए के यानी फास्फोग्लिसरिक एसिड के, ये दो अणु कहाँ से मिल रहे थे। तो उन्होंने ये अनुमान लगाया कि ऑलरेडी यहाँ पर पहले से ही कुछ होगा, जो दो अणु होंगे एक मिल रहे होंगे या फिर पहले से तीन अणु होंगे आ, किसके, आर यू डी पी के। तो ये क्या करेंगे, ये एक अणु कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर ये चार अणु में विभक्त हो जाएंगे और उसके बाद ये दो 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 अणु दे देंगे, ठीक है, पी पीजीए के दो दो अणु दे देंगे। लेकिन बाद में साइंटिस्ट ने ढूंढा तो उनको पता चला कि नहीं, इसके भीतर ऑलरेडी पांच अणु कार्बन युक्त हैं। पांच कार्बन युक्त होने के बाद ये एक और अणु लेता है और तब ये दो दो अणुओं में विभक्त कर देता है, यानी कि फास्फोग्लिसरिक एसिड जो था वो दो अणु में टूट जाता है, ठीक है। तो फास्फोग्लिसरिक एसिड जो है एक तीन कार्बन युक्त एक यौगिक है, ठीक है, जो प्रकाश संश्लेषण का ये फर्स्ट प्रोडक्ट होता है, ये फर्स्ट प्रोडक्ट होता है। देखिए जैसे यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा है आप लोग के C O two R U D P से कनेक्ट करके उसके साथ जुड़ के क्या बनाया, टू पी जी ए बनाया, जो फास्फोग्लिसरिक एसिड है। ये फास्फोग्लिसरिक एसिड अब ये छः अणु इसके लिए, छः अणु आर यू डी पी के लिए, तो कितना बना, बारह अणु ऑफ फास्फोग्लिसरिक एसिड बना, ठीक है, बारह। देखिए यहाँ पर जैसे स्क्रीन पे दिख रहा है कि एक अणु कार्बन का और पांच अणु, पांच कार्बन के अणु यहाँ पर आर यू डी पी के थे, तो ये छः बने, इसको छः को दो दो भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है, ये खुद अपने आप एक प्रोसेस होते रहता है। अब ये क्या ले रहे हैं कि अब सिक्स अणु ले रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड के और सिक्स अणु ले रहे हैं आर यू डी पी के, ठीक है। तो पहले से इसमें पाँच थे, छः और ले लिए, तो कितना बना हमें, हमें बारह अणु ऑफ फास्फोग्लिसरिक एसिड बना। आर यू डी पी द्वारा सी ओ टू की ग्रहण की क्रिया को ही कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है, यानी आर यू डी पी को ग्रहण करने की क्रिया को क्या कहा जाता है, फिक्सेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है। और फिर ये सी ओ टू के साथ ये फिर से जुड़ के क्या बनाता है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाता है, फास्फोग्लिसरिक एसिड। पीजीए के निर्माण की क्रिया को ही कार्बन डाइऑक्साइड का एसिमिलेशन ऑफ सी ओ टू कहा जाता है, ठीक है। ये फर्स्ट मिला। सेकंड में क्या हुआ कि अब इस तरह से अब हमें ग्लूकोज का निर्माण अब हो रहा, यानी फास फास्फोग्लिसरिक एसिड अब जो हमारे पास ऑलरेडी पहले से था स्टोरमा के भीतर एटीपी, एटीपी से ऊर्जा फिर से ग्रहण करता है और किस में बदल जाता है, डाई फास्फोग्लिसरिक एसिड में ये कन्वर्ट हो जाता है, यानी डीपीजीए में बदल जाता है। एटीपी ऊर्जा देकर एटीपी में बदल, अब जब एटीपी के पास जब ऊर्जा था ट्राईफॉस्फेट, ये अपना एक ऊर्जा दे देता है तो किस में बदल जाएगा, डाई में बदल जाएगा, तो ये डाई में बदल गया, एडीपी में बदल गया। अब डाई फास्फोग्लिसरिक एसिड यानी डीपीजी और N A D P H two जो पहले से ये स्टोरमा के भीतर दे चुका था ग्राना ने, तो वो क्या बना, अब ये दोनों रिड्यूस होकर क्या बनाए, फास्फोग्लिसरल डिहाइड बनाए, ठीक है, फास्फोग्लिसरल डिहाइड बनाए। फास्ट तो चूँकि हम लोग क्या जानते हैं, हम लोग जानते हैं क्या कि जो अल्कोहल रिड्यूस होके क्या बनाता है, एसिड बनाता है, और एसिड रिड्यूस होके क्या बनाता है, एल्डिहाइड बनाता है, और एल्डिहाइड रिड्यूस होके क्या बनाता है, कीटोन बनाता है। जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि यहाँ पर पीजीए क्या है, एक फास्फोग्लिसरिक एसिड है, वो रिड्यूस होके बनाया पीजीए, ठीक है, वो डाई फॉस्फेट ग्लिसरिक एसिड, और di phosphate glyceric acid reduce होके क्या बनाया, एल्डिहाइड बनाया D P G L L A D, और उसके बाद वो रिड्यूस होके क्या बनाया, वो रिड्यूस होके बनाया आपका कीटोन, ठीक है। फास्फोग्लिसरल्डिहाइड ये बनने के बाद अब आप देखिए कि 12 पीजीए और प्लस 12 एटीपी मिलके क्या बनाए, 12 डीपीजीए बनाया और एडीपी में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, एनी रिड्यूस हो गया एडीपी में। अब 12 डीपीजीए और प्लस NADPH2 जो कि पहले से ही स्ट्रोमा में था, ये मिलके एल्डिहाइड बनाए और, और फास्फोग्लिसरल्डिहाइड के दो अणु आपस में फिर से जुड़ के एक फ्रूटो, फ्रूटोज, फ्रुक्टोज बनाए, ठीक है, एक अणु का निर्माण करते हैं, ठीक है, यानी कि एडीपी प्लस एफडीपी ये मिलके क्या बनाए, ग्लूकोज, और फिर से एटीपी में कन्वर्ट हो गया, यानी फिर से एटीपी में ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है। तो ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन की क्रियाएं चल रही हैं। अब ये फिर से जब एटीपी में कन्वर्ट हो गया तो फिर से अब ये सारा फिर से वो प्रोसेस चलने लगा, यानी कि एक ग्लूकोज बनाने में कितना रिएक्शन हो रहा है, यानी शेष फास्फोग्लिसरल्डिहाइड के 10 अणु अनेक रासायनिक प्रक्रियाओं के बाद आरयूडीपी के 6 अणु में बदल जाते हैं बाद में, जो कार्बन डाइऑक्साइड के 6 अणु के मिलके साथ डार्क रिएक्शन क्रियाओं को फिर से आरंभ करते हैं, यानी फिर से स्टार्ट करते हैं। जिस चक्र के द्वारा फास्फोग्लिसरल्डिहाइड का रूपांतरण आरयूडीपी में होता है, इसीलिए इसको कैल्विन चक्र के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसको सबसे फर्स्ट में कैल्विन नामक साइंटिस्ट ने इसकी खोज की थी, इसलिए इस साइकिल का नाम सी थ्री साइकिल भी कहा जाता है। वो इसलिए कहा जाता है कि जो हमें फर्स्ट जो प्रोडक्ट हमें मिला है वो थ्री पी जी ए मिला, वो जो फर्स्ट प्रोडक्ट था वो सी थ्री साइकिल में, आ, इसीलिए इस साइकिल को सी थ्री साइकिल भी कहा जाता है, क्योंकि फर्स्ट प्रोडक्ट हमें थ्री पी जी ए मिला था, ठीक है। सी फोर भी होता है, ठीक है, वो हायर प्लांट्स में होते हैं। तो इस तरह से जो फर्स्ट, ऐसा नहीं कि हाँ आपको ये सभी में सी थ्री ही मिलेगा, किसी किसी में सी फोर भी मिल सकता है।
तो ये हायर प्लांट्स में मिलते हैं। इस तरह से ग्लूकोज के निर्माण में सबसे पहले इस तरह की खोज की गई, जिससे कि पता चला, ठीक है। आई होप सो कि आप लोग को ये रिएक्शन अच्छे से समझ में आए होंगे और ये calvin cycle क्या हमें कहता है ये भी समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट है क्या कि ग्लूकोज का फ्यूचर क्या है, यानी फेट ऑफ ग्लूकोज क्या है। तो हम क्या जानते हैं कि एक ग्राम मोल में 180 ग्राम ग्लूकोज के छः सौ छियासी यानी कि 686 किलो कैलोरी सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में संचित रहती है, ये इकट्ठा रहती है और ग्लूकोज स्टार्च के रूप में एंजाइम्स की सहायता से बदल जाता है। क्योंकि पत्तियों में एंजाइम्स और प्रोटीन्स के साथ साथ बहुत कुछ होता है, तो ये अपने में ही ये लोग जमा करते रहते हैं और अपने में ही ये भोजन को ग्रहण करके फिर से हमें स्टार्च के रूप में भी देते हैं और कुछ अपने भी काम में भी लगाते हैं, यानी खुद के निर्माण में भी ये काम करते हैं। तो पौधे के संचयी अंग स्टोरेज ऑर्गन में जमा होता रहता है। संचयी अंग भोज्य पदार्थ को ग्रहण करके मांसल और मोटे हो जाते हैं, जैसे कि गाजर, मूली, आलू, अदरक, चुकंदर, ये सब, और जीव जंतु इसे अपना भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। ग्लूकोज का रूपांतरण सेलुलोज में भी हो जाता है। तो सेलुलोज क्या करता है, सेलुलोज कोशिका के पौधों की कोशिका भित्ति सेल वाल के निर्माण में भी काम करता है और पौधों में निर्मित ग्लूकोज से ही प्रोटीन, वसा और एमिनो अम्ल का विटामिन आदि का निर्माण होता है। तो ग्लूकोज से, एक ग्लूकोज से हमें कितना कुछ मिल रहा है, पौधे खुद अपना काम करते हैं और हमें भी देते हैं, ठीक है। Significance and importance of photosynthesis का क्या महत्व है, हम लोग क्या जानते हैं कि सबसे पहले भोजन का निर्माण होता है, ग्लूकोज से ही भोजन का निर्माण होता है, फिर ऊर्जा का रूपांतरण होता है। सभी जीवों की जैविक क्रियाओं के संचालन हेतु ऊर्जा की जरूरत पड़ती है, तो ऑक्सीकरण से यह भोजन भोजन के ऑक्सीकरण से प्राप्त होती है। तो प्रकाश संश्लेषण को सौर ऊर्जा का रूपांतरण किसमें हो रहा है, केमिकल एनर्जी में हो रहा है। सौर ऊर्जा को रूपांतरित होकर केमिकल एनर्जी के रूप में हमें एटीपी के नाम से, एटीपी के नामक यौगिक से ये जमा रहती है, हम सभी जानते हैं, ठीक है। CO2 का, CO2 तथा ऑक्सीजन का संतुलन बना रहता है। यदि पौधे अपना ज़्यादा मात्रा में CO2 लेंगे, फिर वो CO2 में भीतर में भी टूटते हैं और उसके बाद से ऑक्सीजन हमें देते रहते हैं, तो जो बैलेंस जो है वो पौधों के कारण ही बरकरार है, तो ये photosynthesis की क्रिया के कारण ही बरकरार रहती है, ठीक है। वायुमंडल का शुद्धिकरण भी होता है और उपयोगी वस्तु की प्राप्ति भी हमें होती है, किसके द्वारा ही, स्टार्च के माध्यम से ही होती है, ग्लूकोज के माध्यम से ही होती है, और ऊर्जा चक्र की गतिशीलता भी चलती रहती है, ठीक है। तो इस तरह से आज हमने कवर किया mechanism of photosynthesis. I hope so कि इस रिएक्शन के द्वारा आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, और यदि इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और चलिए अपना ध्यान रखिए और ठीक से पढ़ाई करिए। आई होप सो कि सबको अच्छे से समझ में आए, और प्लीज़ शेयर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके और सभी बच्चे इसका लाभ उठा सके। ओके, देन प्लीज़ एंड तक वीडियो को देखिए ताकि आपको ये रिएक्शन भी अच्छे से याद हो सके, क्योंकि साइंस याद करने की चीज़ नहीं होती है, बस समझने की देरी है। एक बार समझ जाएंगे तो आपको अच्छे से माइंड में सेट हो जाएगा, ठीक है। तो आगे फ्यूचर में बहुत काम आने वाला है। Okay, then keep watching, bye bye, thank you.